सुनिए इस नेता का असली भाषण। देखिए वो चाहता क्या है। क्या ऐसे नेता को वोट करना चाहिए? आप खुद ही सुनिए और आप खुद ही फैसला कीजिए और मुझे बताना जरूर। सुनिए Hindi HASYA Kavita, मुझे सरकार बनाने दो। ओए बल्ले बल्ले। Hindi HASYA Kavita, मुझे सरकार बनाने दो। जो कत्ल किसी का कर देगा मैं उसको बरी करा दूंगा। हर घिसी पिटी हीरोइन की प्लास्टिक सर्जरी करा दूंगा। लड़के लड़की और लेक्चरार सब फिल्मी गाना गाएंगे। हर कॉलेज में सब्जेक्ट फिल्म को कंपलसरी करा दूंगा। हिस्ट्री और बीजगणित जैसे विषयों पर बैन लगाने दो। बस एक बार, बस एक बार MUJKO SARKAR BANANE do। जो बिल्कुल फक्कड़ हैं उनको राशन उधार तुलवा दूंगा। जो लोग पियक्कड़ हैं उनके घर में ठेके खुलवा दूंगा। सरकारी अस्पताल में जिस रोगी को मिल न सका बिस्तर, घर उसकी नब्ज छूटते ही मैं एम्बुलेंस भिजवा दूंगा। मैं जनसेवक हूं, मुझको भी थोड़ा सा पुण्य कमाने दो। बस एक बार, बस एक बार MUJKO SARKAR BANANE do। श्रोता आपस में मरे कटे, कवियों में फूट नहीं होगी। Kavi sammelen में कभी किसी Kavita की हूट नहीं होगी। कवि के प्रत्येक शब्द पर जो तालियां न खुलकर बजा सके, ऐसे मनहूसों को Kavita सुनने की छूट नहीं होगी। कवि की हूटिंग करने वालों पर हूटिंग टैक्स लगाने दो। बस एक बार, बस एक बार MUJKO SARKAR BANANE do। ठग और मुनाफेखोरों की घेराबंदी करवा दूंगा। सोना तुरंत गिर जाएगा, चांदी मंदी करवा दूंगा। मैं पल भर में सुलझा दूंगा परिवार नियोजन का पचड़ा। शादी से पहले हर दूल्हे के पास होगा एक बछड़ा। बस एक बार, बस एक बार MUJKO SARKAR BANANE do। धन्यवाद।